अठारहवीं लोकसभा के पहले सत्र की शुरुआत हो चुकी है और सत्र की शुरुआत होने के साथ सबसे पहले शपथ और शपथ के बाद स्पीकर पद का चुनाव। लेकिन आज इस वीडियो के जरिए हम आपको बताने जा रहे हैं मंत्रियों से कैसे पावरफुल है स्पीकर का पद। इतिहास में पहली बार होगा जब वोटिंग की प्रक्रिया होनी है। देश के इतिहास में पहली बार Loksabha speaker का चुनाव होने वाला है। सरकार और विपक्ष के बीच आम सहमति नहीं बन पाई है और अब विपक्ष ने उम्मीदवार दे दिया है। एनडीए ने जहां ओम बिरला को अपना उम्मीदवार बनाया है, वहीं विपक्ष ने के सुरेश को अपना उम्मीदवार बनाया है। ऐसे में ओम बिरला और के सुरेश स्पीकर पद के लिए आमने सामने होंगे और भारतीय लोकतंत्र के इतिहास में पहली बार इसके लिए वोटिंग होनी है। रिपोर्ट की माने तो बुधवार 26 जून को 11 बजे इसके लिए वोटिंग होगी। ऐसे में आज हम जानते हैं स्पीकर का पद इतना महत्वपूर्ण कैसे है। दरअसल Loksabha speaker का पद इसलिए महत्वपूर्ण होता है क्योंकि वो पूरी प्रोसीडिंग कराते हैं। यूं कह ले तो उनके आदेश के बिना संसद में पत्ता भी नहीं हिल सकता है। ठीक सुना आपने। वो सांसदों के कामकाज का संचालन करते हैं। Loksabha speaker संसद का औपचारिक और संवैधानिक प्रमुख होता है। संविधान के अनुच्छेद तिरानवे के तहत Loksabha अध्यक्ष का चुनाव किया जाता है। कितनी पावर होती है आप ये भी जानना चाहते होंगे तो वो मैं आपको बताती हूँ। यूं तो Loksabha speaker किसी मुद्दे पर अपनी राय स्पष्ट नहीं करते हैं। उनसे अपेक्षा की जाती है कि वो न्यूट्रल रहकर संसद का कामकाज चलाएं। संसद में वोटिंग की स्थिति में स्पीकर वोट भी नहीं करते हैं। हालांकि बराबर वोट रहे तो कुछ स्थिति में वो निर्णायक भूमिका निभाते भी हैं। संसद में किसी सदस्य का व्यवहार संसदीय प्रणाली के अनुरूप है कि नहीं, ये स्पीकर ही डिसाइड करते हैं। अगर उन्हें लगता है कि वे इसके अनुकूल नहीं है तो वे सांसद को निलंबित भी कर सकते हैं, ये पावर उनके पास है। इसके साथ ही दूसरी दंडात्मक कार्रवाई भी वो कर सकते हैं। संसद में पेश बिल पर वो निर्णय लेते हैं कि ये मनी बिल है या फिर नहीं। इसके साथ ही विश्वास प्रस्ताव को लेकर भी उनका निर्णय बेहद महत्वपूर्ण होता है। वे सांसदों की सीट अरेंजमेंट का भी फैसला करते हैं। संसद की सभी समितियां अध्यक्ष के हिसाब से ही कार्य करती हैं। Loksabha सचिवालय से जुड़े निर्देश भी स्पीकर की ओर से ही दिए जाते हैं। उनकी अनुमति के बिना संसद भवन में कोई भी बदलाव नहीं हो सकता है।